आज के व्याख्यान में सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। आज का टॉपिक है सांख्य दर्शन में प्रमाण। प्रमाण दर्शन की आधारशिला है, जिस पर दर्शन की इमारत खड़ी है। पिछले टॉपिक में हमने पढ़ा था कि सांख्य शास्त्र की रचना का एक प्रयोजन है, एक उद्देश्य है। यह उद्देश्य या लक्ष्य त्रिविध दुखों का शमन करना या उसका निवारण करना है। इन दुखों को दूर करने का एक तरीका तत्वज्ञान बताया गया है। यह ज्ञान तत्व मीमांसा या प्रमेय मीमांसा पर निर्भर है। प्रमेयों का विचार निर्णय प्रमाणों के आधार पर होता है। इस बात का अर्थ यह है कि जो भी ज्ञान प्रमाणों के सहायता से प्राप्त होता है, वे प्रमेयों का होता है और प्रमा होता है। इसका अर्थ है, पहली बात, प्रमेय से क्या तात्पर्य है? प्रमेय से तात्पर्य ज्ञेय विषय, ज्ञेय का विषय का अर्थ है जानने योग्य विषय, वे वस्तुएँ जिनका ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है। इन प्रमेयों का प्रमा ज्ञान होता है, अर्थात वह ज्ञान जिसका कि खंडन नहीं किया जा सकता, जिसे हम सत्य ज्ञान कहते हैं या यथार्थ ज्ञान कहते हैं। इन जानने योग्य वस्तुओं का ज्ञान या इन जानने योग्य वस्तुओं का यथार्थ ज्ञान, जिसे प्रमा कहते हैं, किसकी सहायता से मिलता है? प्रमाणों की सहायता से मिलता है। तो वैलिड सोर्स ऑफ नॉलेज वो क्या है? प्रमाण है। वैलिड टाइप ऑफ नॉलेज, यथार्थ ज्ञान, सत्य ज्ञान, असंदिग्ध ज्ञान, वह ज्ञान जिस ज्ञान का खंडन नहीं किया जा सकता, बाध नहीं होता है, ऐसे ज्ञान को प्राप्त करने का जो साधन होता है वह प्रमाण कहलाता है। और इसीलिए प्रमाण मीमांसा का महत्व इतना है कि कोई भी प्रेक्षावान पुरुष, कोई भी ज्ञानवान पुरुष बिना प्रमाण पूर्वक सिद्ध वस्तु या सिद्धांत को स्वीकार नहीं करता है। दूसरे शब्दों में कहें तो प्रमाण पूर्वक सिद्ध वस्तु या सिद्धांत ही प्रेक्षावान पुरुष के लिए स्वीकार्य है। प्रमाणों की सहायता से जो वैलिड नॉलेज या प्रमा या सत्य ज्ञान प्राप्त होता है, उसके स्रोत के रूप में छह प्रमाणों की चर्चा समस्त भारतीय दर्शनों में की गई है। अर्थात छह प्रमाण स्वीकार किए गए हैं। पर परसेप्शन, प्रत्यक्ष, इन्फरेंस, अनुमान, कंपैरिजन, उपमान, टेस्टिमनी, शब्द, पॉस्टुलेशन, अर्थापत्ति, नॉन परसेप्शन, अनुपलब्धि।
ये छह प्रमाण किसी न किसी रूप में प्रमा प्राप्ति में सहायक होते हैं और इसीलिए कहा गया है कि प्रमीयते अनेन इति प्रमाण। जो प्रमा यानी सत्य ज्ञान का करण या साधन है, जिससे संशय रहित ज्ञान प्राप्त होता है, जिस ज्ञान में कोई संशय ना हो, विपर्य, विकल्प, स्मृति, ये भाव जिस ज्ञान के अंदर ना हो। फॉर एग्जाम्पल अगर हम विपर्य को समझें तो विपर्य क्या है कि जो वस्तु जैसी है वैसी ना होकर किसी और रूप में दिखाई देनी। जैसे अंधकार में अगर रस्सी पड़ी है और उसको हम अज्ञानवश रस्सी ना मान के सांप मान लेते हैं तो यह विपर्य ज्ञान हो जाएगा। इसी तरीके से विकल्प और स्मृति भी हैं जिनसे कि हमारे ज्ञान के अंदर अशुद्धता आ जाती है, शंका या संशय आ जाते हैं। तो इन विपर्य, विकल्प, स्मृति आदि से रहित जो प्रमा या सत्य ज्ञान प्राप्त होता है उसको प्राप्त करने का साधन प्रमाण है। भारतीय दर्शन में अलग-अलग दर्शनों द्वारा प्रमाणों की संख्या भी अलग-अलग स्वीकार की गई है। सांख्य दर्शन जहाँ त्रिविध प्रमाणों की बात करता है, वहीं चार्वाक दर्शन केवल और केवल प्रत्यक्ष प्रमाण को ही स्वीकार करता है और वो मानता है कि जो कुछ इंद्रियों से ग्राह्य है वही सत्य है। बौद्ध दर्शन प्रत्यक्ष और अनुमान को मानता है। न्याय वैशेषिक चार प्रमाणों की सत्ता स्वीकार करता है, प्रत्यक्ष, अनुमान, शब्द और उपमान। मीमांसा में प्रभाकर स्कूल ऑफ मीमांसक पाँच प्रमाणों को मानते हैं, वो अनुपलब्धि को नहीं मानते हैं, जबकि भाट मीमांसक सभी छह प्रमाणों की सत्ता को स्वीकार करते हैं। हमारा यहाँ विषय सांख्य कारिका में प्रमाण है, अतः सांख्य कारिका की जो चौथी कारिका में सांख्य द्वारा स्वीकृत प्रमेय सिद्धि में सहायक तीन प्रमाणों की चर्चा की गई है, जिसकी चर्चा हमने पहले भी कर ली है, और वे तीन प्रमाण हैं प्रत्यक्ष, अनुमान और शब्द। प्रमेय सिद्धि अर्थात जानने योग्य वस्तुओं के ज्ञान प्राप्ति में जो सहायक हैं वो तीन प्रमाण प्रत्यक्ष, अनुमान और शब्द बताए गए हैं। यहाँ पर एक स्वाभाविक सी जिज्ञासा उठ सकती है कि यदि सांख्य इन तीन ही प्रमाणों को मानता है तो शेष तीन प्रमाणों की सत्ता को वो स्वीकार क्यों नहीं करता है? और इसका प्रत्युत्तर हम इस प्रकार से दे सकते हैं कि जो उपमान, अर्थापत्ति और अनुपलब्धि है, ये भी एक प्रकार से अनुमान आधारित ज्ञान ही होता है, इसलिए इन तीनों प्रमाणों को अनुमान के अंदर समाहित कर लिया जाता है।
प्रत्यक्ष प्रमाण लग सभी सारे दार्शनिकों के द्वारा, सारे भारतीय दर्शनों के द्वारा स्वीकार किए जाने वाला प्रमाण है, क्योंकि इसके माध्यम से इंद्रियाँ जो ज्ञान प्राप्त करती हैं, वही हमारे सभी प्रकार के ज्ञानों का आधार होता है। क्या है? इंद्रियों का विषय के साथ साक्षात संबंध या सन्निकर्ष होने पर जो अध्यवसाय या निश्चयात्मक ज्ञान रूप बुद्धि व्यापार होता है, वही ज्ञान प्रत्यक्ष या दृष्ट प्रमाण का लक्षण है। यह बात बहुत सरल सी है और सरल किस रूप में है कि इंद्रियों का, इंद्रियाँ हम सभी जानते हैं कि हमारे सभी मनुष्यों के पास में पाँच इंद्रियाँ हैं, जिन्हें हम ज्ञान इंद्रियाँ भी कहते हैं और ये इंद्रियाँ हैं आँख, नाक, कान, जीभ, त्वचा और स्पर्श। इनका विषय के साथ संबंध। अब आँख का विषय क्या है? देखना। कान का विषय सुनना, जीभ का चखना, नाक का सूंघना और स्पर्श का त्वचा का स्पर्श करना। जब इंद्रियों का विषय के साथ यानी आँख का किसी देखने वाली वस्तु के साथ संपर्क होता है तो सन्निकर्ष होता है तो उससे जो अध्यवसाय या निश्चयात्मक निश्चयात्मक मतलब डेफिनेटिव जो नॉलेज ज्ञान रूप बुद्धि व्यापार होता है। नॉलेज या ज्ञान जो होता है वह ज्ञान रूप में तभी स्वीकार्य है जब वह बुद्धि के द्वारा ग्रहण किया जाता है। अक्सर हम अपने रोज़मर्रा के जीवन में ये अनुभव करते हैं कि जब हम बड़े दत्तचित होकर कोई कार्य कर रहे होते हैं और कोई हमें आवाज़ देता है तो संभवतः वो आवाज़ हमारे कान में तो आती है, परंतु वो कान तक ही रह के ख़त्म हो जाती है और हम उस आवाज़ के जवाब में कुछ आ, कुछ रिएक्शन नहीं देते हैं और अपना कार्य करते रहते हैं। कार्य को समाप्त करके जब हम फ्री होते हैं और जिसने भी आवाज़ दी है वो व्यक्ति जब हमसे मिलता है तो वो कहता है कि भाई मैंने तुम्हें आवाज़ दी थी तुमने सुनी नहीं। तो कहता अच्छा आवाज़ दी थी कब दी थी मैंने नहीं सुनी। मैंने नहीं सुनी इसका अर्थ क्या है कि जो दी गई आवाज़ थी वो कान तक यानी इंद्रिय तक तो पहुँची परंतु वह ज्ञान रूप में मन के द्वारा ना तो उसका संश्लेषण विश्लेषण किया गया कि आवाज़ देने वाला कौन था, क्यों था, कहाँ से दे रहा था, कब दे रहा था, आदि ये मनन यानी संश्लेषण विश्लेषण मन के द्वारा नहीं किया गया और इसीलिए वह बुद्धि के पास, बुद्धि के आकार का या बुद्धिमय नहीं हुआ और हमारे पास ज्ञान रूप में नहीं रहा और इसीलिए आवाज़ कानों तक आने के बावजूद भी उसके अकॉर्डिंग व्यक्ति एक्ट नहीं कर पाया। तो तीन चीज़ें हैं कि एक तो इंद्रिय का विषय के साथ संपर्क हो, संपर्क होने के बाद में वह ज्ञान निश्चित कर ले कि यह पेड़ है, यह नीम का पेड़ है, यह निश्चयात्मक अभिवृत्ति हो गई, निश्चयात्मक वृत्ति हो गई और यह नीम का पेड़ है, इस ज्ञान को जब बुद्धि द्वारा ग्रहण कर लिया जाएगा तो वह प्रत्यक्ष या दृष्ट प्रमाण कहलाएगा। प्रत्यक्ष की अगर हम प्रक्रिया की बात करें तो वह बहुत सरल प्रक्रिया है, परंतु एक सिस्टमैटिक प्रक्रिया भी है। सरल इसलिए है कि हमको लगता है हम, हमारी आँख ने देखा, वस्तु को देखा और हमने मान लिया कि हमें ज्ञान हो गया, परंतु ये एक बड़े सिस्टमेटिक तरीके से होती है और तभी वो हमारे पास ज्ञान रूप में भी रहती है। कि सबसे पहले जो इंद्रियाँ हैं, हमारी जो पांच इंद्रियाँ ज्ञानेंद्रियाँ हैं, उनका विषय से संपर्क होता है। मान लीजिए आँख ने किसी पेड़ को देखा, वृक्ष को देखा, अब देखने के साथ ही यानी इंद्रिय और विषय का संपर्क होते ही इंद्रियों पर एक विशेष प्रभाव होता है। ये प्रभाव अब मन के ऊपर प्रभाव डालता है। हम जानते हैं कि जितने भी सुख दुख, जितने भी प्रकार की क्रियाएँ होती हैं, वे सब मन को अनुभव होती हैं, ये मन की क्रियाएँ होती हैं। इसलिए मन जब इंद्रिय के द्वारा कुछ देखा गया तो उसका इंद्रियों के ऊपर विशेष प्रभाव हुआ और वह प्रभाव मन के द्वारा संश्लेषित विश्लेषित किया गया और उसके पश्चात मन और इंद्रियों के व्यापार से वह बुद्धि उस ज्ञान को विश्लेषित करके उस विषय के आकार की हो जाती है और इस प्रकार से ज्ञान बुद्धि में प्रतिबिंबित हो जाता है। तो जो ज्ञान है वह एक सिस्टमेटिक प्रोसेस है, उसी रूप में होता है। आ, हमें रोज़मर्रा में वैसा प्रतीत नहीं होता है क्योंकि हम उसके अभ्यास में आ जाते हैं। अगर हम इस ज्ञान की प्रक्रिया को और स्पष्ट रूप से समझें, इंद्रियों से ज्ञान किस प्रकार से या प्रत्यक्ष ज्ञान किस प्रकार से होता है, इसको अगर हम समझें तो हम कह सकते हैं कि प्रत्यक्ष या दृष्ट दो प्रकार से क्लासिफाई किए जा सकते हैं, एक निर्विकल्पक प्रत्यक्ष और दूसरा सविकल्पक प्रत्यक्ष। निर्विकल्पक प्रत्यक्ष में जब भी किसी वस्तु का इंद्रिय के द्वारा ग्रहण होता है तो हमारे को सर्वप्रथम कुछ है ऐसा भान होता है, कुछ है ऐसा ज्ञान होता है। हमें केवल उस वस्तु की सत्ता का ज्ञान होता है, उसके स्वरूप पर, उसके विश्लेषण, विशेष आदि पर कोई भी जो है, उसका भान हमें नहीं होता है। जबकि यदि हम सविकल्पक प्रत्यक्ष की बात करें तो इंद्रियों से जो ज्ञान प्राप्त होता है, वह सविकल्पक प्रत्यक्ष में डेफिनेटिव होता है, अर्थात यह वस्तु पेड़ है, ऐसा ही ज्ञान होता है, यह पर्वत है, ऐसा ही ज्ञान होता है, जिसमें वैशिष्ट्य का अवगाहन हो जाता है या यह वैशिष्ट्य वैशिष्ट्य का अवगाहन करने वाला ज्ञान होता है। और जब इस प्रकार का ज्ञान होता है तो व्यक्ति उस प्रत्यक्ष में नाम, जाति, गुण और क्रिया आदि को स्पष्ट रूप से ग्रहण कर पाता है। प्रत्यक्ष के बाद दूसरा प्रमाण है आप्त वाक्य या शब्द, जिसे टेस्टिमनी कहते हैं। मुख्य रूप से आप्त यानी पवित्र जो वाक्य होते हैं वे श्रुति के होते हैं, वेदों के होते हैं। तो हम कह सकते हैं कि वह ज्ञान जो श्रुति से प्राप्त होता है, जिसे आप्तोपदेश भी कहते हैं, विश्वास योग्य व्यक्ति के वचन या वाक्यों से होने वाला ज्ञान। आप्त वाक्य या शब्द प्रमाण को कई तरीके से क्लासिफाई किया जाता है, जिसमें पहला है अर्थ के आधार पर। अर्थ के आधार पर दो तरीके से विभाजित करते हैं शब्द प्रमाण को, दृष्टार्थ और अदृष्टार्थ। देखिए इसमें दृष्टार्थ, दृष्ट मतलब दिखाई देना, प्रत्यक्ष। तो जिसका ज्ञान प्रत्यक्ष पर आधारित हो उसे हम दृष्टार्थ कहेंगे। अ मतलब नहीं, दृष्टार्थ मतलब जो प्रत्यक्ष है, जो प्रत्यक्ष नहीं है या प्रत्यक्ष से परे है, ऐसे विषयों का जो ज्ञान है वो अदृष्टार्थ कहलाता है, जैसे स्वर्ग, नर्क, ईश्वर, आत्मा आदि। दूसरा वर्गीकरण शब्द की उत्पत्ति के आधार पर किया जाता है, वैदिक वाक्य और लौकिक वाक्य। वैदिक वाक्य जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, वेदों के वाक्यों को हम वैदिक वाक्य कहते हैं। ऐसे वाक्यों में संशय की तो गुंजाइश ही नहीं होती है, ये बिल्कुल संशय रहित और बिना किसी त्रुटि के ज्ञान होते हैं, क्योंकि हम बार-बार इस बात को अनेकों स्थान पर स्पष्ट करते रहते हैं कि जो वेदों का ज्ञान होता है वो किसी व्यक्ति के द्वारा नहीं लिखा गया है, वह स्वयं ईश्वर द्वारा रचित है और ईश्वर की रचना में त्रुटि नहीं हो सकती है, ऐसा हम मानते हैं। तो इसलिए ये त्रुटि रहित ज्ञान होता है। जबकि लौकिक ज्ञान वह ज्ञान है जो सत्य या असत्य हो सकता है, उसमें त्रुटि की पूर्ण संभावना होती है।
एक और क्लासिफिकेशन प्रामाणिकता के आधार पर किया जाता है, प्रामाण्यता के आधार पर किया जाता है कि स्वतः प्रामाण्यवाद और परतः प्रामाण्यवाद। स्वतः प्रामाण्यवाद से तात्पर्य है कि जो अपनी प्रामाणिकता स्वयं सिद्ध करते हैं, जिसे सिद्ध करने के लिए बाहर से किन्हीं प्रत्यक्ष अनुमान आदि प्रमाणों की आवश्यकता नहीं पड़ती है, जो सेल्फ एविडेंट है, स्वतः सिद्ध है। ऐसे स्वतः प्रामाण्यवाद वाक्यों को वेद वाक्य या वेद जन, वेद वाक्यजन्य ज्ञान कहते हैं। प्रत्यक्ष और अनुमान प्रमाणों की सहायता के बिना ही वह अपने अर्थ की अभिव्यक्ति कर पाने में समर्थ होता है। जबकि परतः प्रामाण्यवाद जो अपनी प्रामाणिकता कहीं बाहर से लाता है, जो स्वयं अपने साथ प्रामाणिकता को नहीं लाता है और अपने अर्थबोध के लिए प्रमाणांतर की अपेक्षा रखता है। वेद प्रमाणित जो स्मृतियाँ हैं, पुराण, इतिहास आदि के वाक्यों से जनित ज्ञान को परतः प्रामाण्यवाद के रूप में देखा जाता है। अब यदि सांख्य शास्त्र के अनुसार शब्द प्रमाण की विभक्ति की जाए तो ये पौरुष्य और अपौरुष्य रूप में होती है। पौरुष्य अर्थात वे शब्द जो किसी पुरुष या व्यक्ति के द्वारा रचे गए हैं, जबकि अपौरुष्य का अर्थ है कि जिनकी रचना में किसी व्यक्ति का नहीं वरन स्वयं वेद या ईश्वर का योगदान है। तो इसलिए जो पौरुष्य हैं वो विश्वासजन्य योग्य या विश्वास योग्य व्यक्तियों के द्वारा रचित ज्ञान साहित्य के रूप में देख सकते हैं, जबकि अपौरुष्य में वेद वाक्यों को ही देखा जाता है। ये वेद वाक्य फिर दो तरीके से क्लासीफाई होते हैं, सिद्धार्थ वाक्य और विधायक वाक्य। सिद्धार्थ वाक्य सिद्ध विषय के बारे में, जबकि जो विधायक वाक्य होते हैं वे क्रिया या विधि का सूचक होते हैं, कर्तव्य की ओर इंगित करते हैं। तो इस प्रकार से जो शब्द प्रमाण है, अगर सांख्य शास्त्र में शब्द प्रमाण की बात की जाए और ये पूछा जाए कि सांख्य शास्त्र स्वतः प्रामाण्यवादी है या परतः प्रामाण्यवादी, तो हम कहेंगे कि सांख्य शास्त्र परतः प्रामाण्यवादी है। क्यों? क्योंकि परतः प्रामाण्य प्रकार जो होता है वह पौरुष प्रकार का प्रमाण होता है, अर्थात पुरुष द्वारा जिसकी रचना की गई है। महर्षि कपिल लौकिक जीवन से संबंध रखने वाले व्यक्ति थे और उनके द्वारा जो रचा गया साहित्य था या जो दर्शन था, उसको प्रत्यक्ष अनुमान प्रमाणों के द्वारा सिद्ध करने की चेष्टा भी की गई है। इसलिए सांख्य शास्त्र परतः प्रामाण्यवादी शास्त्र है।
जिसमें कि जो रचनाकार है वह अपने रचना के अस्तित्व के लिए, रचना की सिद्धि के लिए बाहर से निर्धारित प्रमाणों पर आश्रित होता है। धन्यवाद।